अरे मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? बहुत दिनों बाद मुलाकात होगी आपसे, तो आप सभी को नमस्कार। आप लोग देख सकते हैं कि मैं नीचे से लेकर ऊपर तक नया नया सा लग रहा हूँ क्योंकि मैंने नया नया कुर्ता पहना हुआ है और मेरी वाइफ यानी कि नेहा अपने बालों में चिमटे लगा के अभी तैयार हो रही है, क्योंकि आज हमारे घर में है पूजा और है छोटा सा भंडारा। तो चलिए भंडारा शुरू करते हैं, मतलब व्लॉग।
गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो ये सुबह सुबह का समय था जब गैस के ऊपर गंजी रखी थी, गंजी के अंदर दूध था, गले तक भरा हुआ।
अजी गले से याद आया कि हमारे ये जो गमला अपनी बुआ की गोदी में बैठा है ना, बोल रहा था कि मेरी मम्मी का उनको मेरे पास भेजो, मुझे भी गले तक दूध पीना है।
अरे तो कुछ नहीं पहना, अंदर से यही बस पहना है, तो इतनी इतना तो है।
वैसे नेहा जी वहीं पर सामने बैठी हुई थी, तो मैंने नेहा जी से कहा कि हमारे छोटे भीम को कम ठंडी में भी ज्यादा ठंडी का एहसास क्यों कराया जा रहा है। तब उसने कहा कि नहीं, अंदर से कुछ नहीं पहना है, बस बाहर से ढका हुआ है। खैर मेरी मम्मी ने मुझे दिया था सेब और अंगूर खाने के लिए, तो मैं अंगूर और सेब की प्लेट लेके आ गया, टीवी वाले कमरे में रखा और चले गया वहां जहां पर भंडारे का खाना बन रहा था भाई साहब।
अरे लेकिन मुझे एक डाउट हो रहा है। हुँ?
हाँ मुझे पता है कि आपको ये डाउट हो रहा है कि भंडारा है लेकिन सब्जियां कम और बर्तन ज्यादा दिख रहे हैं, लेकिन भाई साहब सभी चीजें उपलब्ध थी वहां पर। और जो वहां पर दो आंटियां हैं ना, वो खाना बनाने की स्पेशलिस्ट हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि आलू भट्ट कटी रखी हुई हैं, टमाटर कटे और अनकटे रखे हुए हैं और मूलियां कटने के लिए बाकी हैं। तो मैं वहीं पर पीछे खड़ा खड़ा अपना टाइम काट रहा था, लेकिन तभी एक जोरदार धमाका हुआ। अब ये जो धमाका हुआ था ये इन दो स्पेशलिस्टों में से किसी एक स्पेशलिस्ट ने किया था, और स्पेशली मेरे लिए, ताकि मैं वहां से भाग जाऊं।
वहां का धमाका सुनने के बाद ये टीवी वाले कमरे में आ गया और देख सकते हैं आप लोग कि ये अपने हाजमोला की गोली के साथ बैठा हुआ है। हाँ।
भैया गोली नहीं है, गोली नहीं बोलना दोबारा उसको, गमला है, गमला बोल सकते हो। तो मैं अपने गमले को अपनी गोदी में लिए बैठा हुआ था और सामने मेरी प्लेट में जो पहले अंगूर थे, अंगूर मैं खा चुका था और मम्मी उसमें पपीता ऐड करके रख चुकी थी। तो मैंने तभी एक शरारत सोची और सोचा कि मेरे बेटे के हाथों से आज एक गुनाह करवा दूं। तो उसके छोटे छोटे हाथों से मैंने एक प्लेट में रखे सारी चीजों को वो गिरा दिया, तुमने नहीं देखी हो, अपने हाथ से गिराया है।
अरे मम्मी माँ कसम खा रहा हूँ, मैंने कुछ नहीं किया।
दिमाग उमाग नहीं यहाँ लगा था।
जी तो ये मेरी बीवी का फेवरेट डायलॉग है। उनको लगता है कि मेरे पास दिमाग नहीं है, मुझे लगता है कि उनके पास दिमाग नहीं है, और हमारी मम्मी को लगता है कि हम दोनों के पास दिमाग नहीं है।
लेकिन मम्मी ने आके अच्छी गालियां दी होंगी तुझे।
हाँ गालियां लेके आई थी वो, लेकिन मुझे दी नहीं, क्योंकि आज घर में पूजा थी, तो उन्होंने खुद से बोला
कंट्रोल उदय कंट्रोल।
देखो खिला रहा है मुझको। <laughs> इसके बाद नेहा छोटे भीम को लेकर दूसरे कमरे में चली गई, लेकिन थोड़ी देर बाद मेरी मम्मी ने मुझे आवाज लगाई। मुझे भनक नहीं थी कि किस लिए बुलाया है, लेकिन जब मैं वहां पर पहुंचा तो महक ने बता दिया कि किस लिए बुलाया है।
हाँ तो छोटे भीम ने अपना डायपर खराब कर दिया था। वैसे छोटे भीम का डायपर से ज्यादा इसका मुंह खराब लग रहा होगा आपको।
भैया तो क्या करता मैं, डायपर से चमेली की खुशबू थोड़ी आ रही थी। एक तो बड़ी मुश्किल से उसका छोटा सा पांव पकड़कर वहां पर किसी तरह खड़ा हुआ था मैं।
अरे वाह, और भाभी जी को मज़ा आ रहा था।
हमको परेशान करने में सबको मज़ा आता है और वो इसलिए क्योंकि ऐसे मौके हम बहुत कम देते हैं कि कोई हमको परेशान कर सके।
तो क्या है कि नेहा तो तैयार थी, लेकिन मुझे अभी तैयार होना बाकी था।
पर मैं तैयार होता तो भी क्या होता, क्योंकि दोपहर के सवा बारह बज गए थे और पंडित जी अभी तक हमारे घर आए नहीं थे और पूरे मोहल्ले के लोग हमारे घर में आके हमारे घर को मोहल्ला बना चुके थे।
हाँ, लेकिन ये बता, तू ये किधर आ गया? तेरा घर तो नहीं लगता है।
हाँ, क्योंकि ये मेरा घर नहीं है, पंडित जी का घर है। क्या हुआ कि जब पंडित जी हमारे घर में आए तो पूजा के लिए जो एक चीज ज़रूरी होती है वो भूल गए थे, तो वो मुझे अपने घर लेके चले, बोले बेटा चलो मेरे घर और वहाँ से एक चीज लेनी, वो चीज लेके हम लोग वापस आ जाएँगे। लेकिन जब पंडित जी घर पहुँचे तो उनको अपने घर में भी वो चीज नहीं मिली, तो वो बोले बेटा यहाँ से भी चलो, एक मंदिर चलते हैं, शायद वहाँ पर गया था तो वहाँ पर ना छूट गई हो।
कौन से मंदिर में? ये दस वाले।
पंडित जी ने हाँ बोल ही दिया था, तभी उनको ध्यान आया नहीं बोलना था। खैर मैं पंडित जी के साथ उस मंदिर में गया, लेकिन वहाँ भी वो चीज़ नहीं थी जो कि होनी चाहिए थी।
मिल गई पंडित जी। कोई बात नहीं, आप परेशान मत होइए, मैं घर में, घर आपको घर छोड़ता हूँ, मैं ले आऊँगा दुकान से।
लेकिन भाई साहब पंडित जी ने मुझे दुकान जाने नहीं दिया और बोला कि चलो एक और मंदिर चलो। और जब हम लोग उस मंदिर गए तो वहाँ पर वो चीज़ मिल गई जो कहीं और नहीं मिल रही थी। खैर हम लोग जब घर लौटे तो मम्मी ने तो पूजा की तैयारी कर चुकी थी, अब पंडित जी अपनी तैयारी कर रहे थे। फिर मम्मी ने मुझे कहा बेटा अब जाओ तुम भी तैयार हो जाओ। तो मैं अपने कमरे में आया, लेकिन देखा कि सब्ज़ी जो तैयार हो रही थी वो भी तैयार हो रही है, मतलब घर में अभी सब कुछ तैयार ही हो रहा था।
पूजा में बैठना, शादी में नहीं जाना। चलो ठीक है, वो कहाँ है मेरे कपड़े कहाँ?
देखिए ये जो झोला है इसके अंदर है कुर्ता जो मैं कल ही लेकर आया हूँ। क्या है कि घर वालों ने मेरे ऊपर प्रेशर डाला और बोला कि जब भी घर में पूजा होती है तो वो पीला कुर्ता पहन के बैठ जाते हो, इस बार कोई और कुर्ता पहनोगे, जाओ लेकर आओ, पीला नहीं होना चाहिए बस।
शमशान घाट के मुर्दे, ठीक ही लग रहा है तू इस कुर्ते में।
बस ठीक रहने दो, इसको भी अपने पास रख लो। तो मैं तो तैयार हो चुका था, मुझे तैयार होने में कितना टाइम लगता है, लेकिन नेहा फिर से तैयार हो रही थी, जबकि सुबह एक बार तैयार हो चुकी थी। लेकिन लड़कियाँ औरतें पार्ट बाय पार्ट तैयार होती हैं। अगर पंडित जी टाइम पे घर नहीं आते ना तो नेहा सुबह से लेकर शाम तक तैयार ही होती रहती।
अरे भैया, लेकिन तुम भी तो अपने चेहरे पर कुछ लगा लो, लगे कि तुम भी तैयार हुए हो मियाँ।
नहीं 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 नहीं, मैं अपने चेहरे पर कुछ नहीं लगाता क्योंकि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो क्यों लगाऊँ मैं अपने चेहरे पर कुछ। तो मैं अपने लेवल पर जितना तैयार हो सकता था उतना तैयार होकर दूसरी तरफ़ आ गया। तो देखा कि मंदिर के ऊपर गुब्बारे भी लगाए गए थे और पंडित जी अपनी तैयारी के आखिरी चरण में थे और मेरा छोटा भी मेरे साले के बगल में लेटा हुआ इंतज़ार कर रहा था कि मेरे मम्मी पापा जल्दी कथा में बैठे तो मैं आराम से सोऊं।
ओए खोते दे पुत्र, लेकिन ये क्या हो रहा है? तेरे पाँव में ये कौन सा रंगारंग कार्यक्रम है?
जी रंगारंग कार्यक्रम नहीं है, मेरे पाँव में माहौल लगाया जा रहा है। पूजा में बैठने से पहले पति और पत्नी दोनों के पावों में ये रंग यानी कि माहौल लगाया जाता है।
अच्छा, तो अपने पावों में रंग लगवाने के बाद यह आया उस जगह पर जहाँ पर रंगा रंग नहीं लजीज खाना बनकर तैयार हो चुका था।
तो इसमें है स्वादिष्ट सूखी सब्जी और इसमें है मुंह में पानी लाने वाली दूध से बनी खीर, जिसमें है काजू किशमिश बादाम। तो मम्मी ने कहा था कि बेटा इसको उठा के छांव में रखवाना, लेकिन क्या था कि मेरा एक ही हाथ खाली था, एक हाथ में मोबाइल था। तो मम्मी को डर लग रहा था कि अगर कहीं ये खीर गिरी तो इस खीर को भंडारे में आने वाले लोग नहीं, पेड़ों में बैठने वाले कौए खाएंगे।
छठा बस ना भाई।
ए मामू लेकिन घबराने का नहीं रे, तेरे अंदर दस गधों का दम है। हम्म।
अच्छा तो ये तारीफ थी मेरी, नहीं भी होगी तो मैं तारीफ ही समझूंगा। खैर तो मैंने मम्मी के साथ मिलकर उस तबेले को छांव में रखवा दिया, लेकिन घर में सभी सब्जियां बन चुकी थी, बस ये नहीं बनी थी। सामने खड़ी तैयार हो रही थी, मैं उससे बोल रहा था भाई जल्दी तैयार हो जाओ, तुमको देख देख के मैं पका जा रहा हूँ।
ठीक है तो कोई बात नहीं, शाम को भंडारे में तुझको भी बंटवा देंगे।
जल्दी करो, जितना लेट करोगी उतना ही लेट होगा।
वैसे मैंने ये बात नेहा को बोली थी, लेकिन उसने नहीं सोचा कि ये उसके लिए थी, क्योंकि उसकी स्पीड में कोई इजाफा नहीं था। बाकी आप देख सकते हैं कि अलमारी में नीचे से लेके ऊपर तक इतनी साड़ियां हैं कि बाजार में दस ठेलों की दुकान लगा सकता हूं मैं।
ओए दुकान छोड़, तू कहाँ चला?
कहीं नहीं चला भैया, मेरे माथे पर टीका देख के अब आप लोग ये समझ जाइए कि पूजा पाठ कथा हो चुकी है, उसमें दो घंटे का समय लगा। तो दो घंटे के समय के बाद जब छोटा भीम नेहा के पास आया तो बोला मम्मी अब पूजा कर ली, अब मुझे पेट पूजा भी करा दो।
रास्ता देना। इसको बोला था हमने।
तो दोस्तों पूजा हो चुकी थी और पूजा होने के बाद देर शाम तक भंडारा हुआ। अब जिस घर में भंडारा होता है उस घर में खाने का भंडार होता है और बच्चों का भी भंडार होता है।
वीडियो बनाते हैं ये।
मैं नहीं बनाता।
बनाते हो, हम लोग देखते हैं, बनाते हो।
जी जी जी, तो वीडियो बनाता हूं मैं, लेकिन मैं उन बच्चों को बोलना भूल गया कि वीडियो तो बनाता हूं मैं, लेकिन वो नहीं बनाता जो तुम लोगों के टूटे हैं, यानी कि दांत।